नमस्कार, Dr. Ravi Godse पेंसिल्वेनिया से आपके बार फिर जुड़ा हूँ। आज बात करेंगे मोनोक्लोनल एंटीबॉडीज़ पे। अभी ये क्यों बात कर रहे हैं? मैंने तो कहा था तीसरी लहर नहीं आ रही, ये सब ख़त्म हो गया, तो अभी मोनोक्लोनल कहाँ से लाया? बताता हूँ। तीसरी लहर तो नहीं आएगी, इतने लोगों को कोविड हो चुका है, हर्ड इम्यूनिटी अच्छी है, वैक्सीनेशन भी ठीक चल रहा है, अभी तीसरी लहर माफिक नहीं आएंगी, केसेस आएंगे, केसेस से कुछ फ़र्क नहीं पड़ता। यूनाइटेड किंगडम में अभी केसेस बढ़ रहे हैं और बढ़ेंगे, शायद एक लाख तक जाएंगे, लेकिन उनको परवाह नहीं है, सब खोल रहे हैं, वो लोग अस्पताल नहीं पहुंच रहे। केसेस से लहर नहीं होती, हॉस्पिटल एडमिशन से लहर होती है। केसेस आने दो, अगर हॉस्पिटल एडमिशन आ गए तो प्रॉब्लम हो जाएगा। तो अभी हमारे यहाँ भी थोड़े केसेस आएंगे, उनमें से कुछ लोग अस्पताल पहुंच सकते हैं। दो वैक्सीन डोज लेने के उपरांत भी कोविड हो सकता है, लेकिन मामूली तरह का होता है। थोड़े लोग अस्पताल पहुंच जाएंगे। इन अस्पताल पहुंचने वाले लोगों में से हमने गिन चुन के कुछ हाई रिस्क लोगों को निकाल दिया और उनको अस्पताल पहुंचने के पहले ही ठीक कर दिया, तो ये लहर भी है तो छोड़ो, कुछ, कुछ उसका सवाल ही नहीं आएगा। और ये सब हम लोग दूसरे लहर के पहले भी कर सकते थे। ये मोनोक्लोनल एंटीबॉडीज़ अमेरिका में अक्टूबर से अवेलेबल है। तो आप क्या कर सकते हैं पर्सनली? ये तो महंगी है, कहाँ अवेलेबल है नहीं, आप पर्सनली उसका कैसा इस्तेमाल करते हैं अभी बता देता हूँ। वो कहते हैं ना, चिंतनीया ही विपदाम आपद एव प्रतिक्रियाम न कूप खननम युक्ते प्रदीप्ते वन्यना गृहे। आपके घर को आग लगने के बाद कुआं खोदने में कोई दिलचस्पी नहीं है। तो आज आप क्या कर सकते हो? पहली चीज़ ये करनी है, आराम से बैठो, ये वीडियो पॉज करो और अपने खुद की, परिवार वालों की और करीबी दोस्तों की एक सूची बना लो, एक यादी बना लो और उसमें से कैलकुलेट करो कि कितने लोग हाई रिस्क है। अगर उनको बाई चांस कोविड हो जाता है तो कितने लोग हाई रिस्क है। हाई रिस्क कैसे पता करेंगे? Dr. Ravi Godse, मतलब डॉक्टर गोडसे रवि वन, ये मेरा Twitter, Insta, YouTube channel handle वगैरह भी है और मैं एक ऐप भी बना रहा हूँ रवि गोडसे। तो उस पर सात सवाल है, उसमें हाँ या ना में जवाब है। हाँ है तो एक पॉइंट मिलता है, अगर पाँच से ज़्यादा स्कोर आया तो इसका मतलब हाई रिस्क है। आपको हाई ब्लड प्रेशर है, डायबिटीज़ है, स्मोक करते हो, लंग डिसीज़ है, उम्र साठ के ऊपर है, बीएमआई तीस के ऊपर है, बेसल मेटाबॉलिक इंडेक्स, और और कोई क्रॉनिक कंडीशन जैसा कैंसर जैसे है, ये सात सवाल है। इसमें से पाँच या ज़्यादा आपको पॉइंट मिला तो इसका मतलब आप हाई रिस्क हो। तो आपके जो निजी लोग हैं उनके हाई रिस्क लोगों की एक यादी बना ली, सूची बना ली कि अगर इनको कोविड होता है तो उनको अस्पताल के बाहर रखना है और मोनोक्लोनल एंटीबॉडीज से उसको अस्पताल के बाहर रख सकते हैं। तो मोनोक्लोनल एंटीबॉडीज कौन से है? इलाई लिली कंपनी ने बनाए थे, रेजेनरॉन ने बनाए थे। इलाई लिली ने जो बनाए थे बैमला और एतेसे, वो अभी इतने नहीं चलते, छोड़ दो। इंडिया में जो बनाए है वो चलते हैं, वो कौन से है? कैरिसी और इमडे का कॉम्बिनेशन है। आपको नाम जानने की ज़रूरत नहीं है। वो डेल्टा के खिलाफ भी चलेंगे, अच्छे चलेंगे, 75-80 परसेंट तक चलेंगे, लेकिन पहले से थोड़े कम चलेंगे। अब आप पूछोगे कि मोनोक्लोनल कम चलेंगे तो क्या वैक्सीन भी कम चलेगी, क्या नेचुरल इम्यूनिटी भी कम चलेगी? नहीं, क्योंकि मोनोक्लोनल सिर्फ मोनोक्लोनल एंटीबॉडी है। आपको नेचुरल डिसीज और वैक्सीन से जो मिलता है वो एंटीबॉडी भी मिलते हैं और उसके साथ टी सेल भी मिलता है। वो टी सेल तो कोई मेजर नहीं करता, इसलिए आपने अगर वैक्सीन ली है, उसके ऊपर दूसरा वीडियो बनाएंगे अलग से, लेकिन मैं मेरे पेशेंट को बोलता हूँ अगर आपने वैक्सीन ली है तो आपको कोई ज़रूरी नहीं है कि एंटीबॉडी टेस्ट करके देख लो कि क्या एंटीबॉडी कन्वर्ट हुआ है, कोई ज़रूरी नहीं है। टी सेल भी आपको प्रोटेक्ट प्रोटेक्ट कर सकते हैं। बदसूरत लोगों को आईना नहीं देखना चाहिए, तो वो एंटीबॉडी वगैरह टेस्ट का कोई ज़रूरत ही नहीं है। तो इसलिए डेल्टा वेल्टा कुछ भी हुआ म्यूटेशन तो भी एंटीबॉडी शायद कम चलेगा, लेकिन टी सेल चलेंगे। इसलिए नेचुरल इम्यूनिटी आपको बचाएगी, वैक्सीन भी बचाएगी सीरियस डिसीज से, शायद थोड़ा कम बचाएगी लेकिन बचाएगी। लेकिन मोनोक्लोनल एंटीबॉडी सिर्फ एंटीबॉडी है ना, वहाँ तो टी सेल वगैरह कुछ नहीं है, इसलिए वो अभी कम चल रहे हैं पहले के। अगर पहले उनका इस्तेमाल ज़्यादा किया होता तो ये नौबत ही नहीं आती हमारे ऊपर। तो क्या है ये मोनोक्लोनल? मोनोक्लोनल है, अगर किसी पेशेंट कोविड होता है और उससे वो ठीक होता है तो पहला हम लोग प्लाज्मा यूज़ करते थे ना, वैसा ही प्लाज्मा उसका एंटीबॉडीज निकालते हैं। उसमें सबसे जो अच्छी एक छोटी सी एंटीबॉडी है वही, बाकी सौ क्रिकेटर्स की जरूरत क्या है, सिर्फ सचिन को ले लो ना, एक अच्छी एंटीबॉडी निकालेंगे, उसको क्लीन करेंगे, साफ करेंगे और उसको ह्यूमन में रिप्रोड्यूस करके उसका एक मोनोक्लोनल बनाएंगे। और अगर सचिन के साथ सहवाग भी चाहिए तो दो लेके कॉकटेल बनाएंगे, वो ये मोनोक्लोनल एंटीबॉडी है। देखो गवर्नमेंट की मैं तारीफ ज़रूर करता हूँ, वैसा मौका नहीं देते वो ज़्यादा तारीफ़ करने की, लेकिन तारीफ़ ज़रूर करता हूँ। कोवैक्सीन बनाना अच्छी बात है, लेकिन अभी देखो उन्होंने आ, ये जो मोनोक्लोनल है उसको कभी अक्टूबर में अप्रूवल दे सकते थे, नहीं दिया। ये जो प्लाज्मा है वो दस हज़ार पेशेंट का इंग्लैंड में स्टडी आया था और उन्होंने कहा ये प्लाज्मा का कुछ यूज़ नहीं है, जनवरी में छोड़ दिया था। लेकिन हमारे यहाँ क्या व्हाट्सएप मैसेजेस, क्या ड्राइव, क्या चल रहा था, प्लाज्मा वाज्मा कुछ ऐसा, मतलब जैसा कि प्रतिगति उपलब्धि का विकल्प समझ के, प्रति उपलब्धि का विकल्प सिर्फ उपलब्धि है, कुछ activity is not a substitute for achievement. कुछ प्लाज्मा विज्मा कुछ चल रहा था, उसमें कुछ पॉइंट नहीं था। मोनोक्लोनल चलेंगे, अभी इंडिया में अवेलेबल है, सिप्ला के साथ भी अवेलेबल है। तो आप क्या करें निजी रूप पे, वो मोनोक्लोनल का पैसा तो लगता है ना, साठ सत्तर हज़ार लगता है, कभी कभी ज़्यादा लगता है, कभी कभी वो बोलते हैं दो डोज खरीद लो। और मोनोक्लोनल की सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ है, अभी एक मिनट में आपको बता देता हूँ। जब आपको कोविड होता है तो पहले आठ नौ दिन बॉडी उसको जूझने की कोशिश करती है। नौ दिन के बाद जब बॉडी थक जाती है तो बॉडी फ्रस्ट्रेट होके साइटोकाइन स्टॉर्म लाती है, उसमें कोविड का डैमेज होता है और बॉडी का भी डैमेज होता है। अगर नौ दिन के बाद आपने मोनोक्लोनल दिया तो आप साइटोकाइन स्टॉर्म को हेल्प कर रहे हो, तो नौ दिन के बाद उसका कुछ यूज़ नहीं है। अगर ऑक्सीजन लगने के बाद मोनोक्लोनल दिया तो गलत है, इसका मतलब ऑलरेडी साइटोकाइन स्टॉर्म की शुरुआत हो रही है, तब मोनोक्लोनल का। मोनोक्लोनल सबसे जल्दी देना चाहिए, जितना जल्दी हो सके। इसलिए आप आज लिस्ट बनाओ आपके निकट के लोगों की जो हाई रिस्क है, आपके निकट के अस्पताल में फ़ोन करो, कहाँ एंटीबॉडी मिलती है, कहाँ मिल सकती है, उसका पैसा कितना है, अगर लगा तो पैसे का बंदोबस्त है क्या, उसके उसके ऊपर मेरे पास आइडिया है, उसके पास आऊँगा। और जब आप कोई आपका हाई रिस्क आदमी है जिसका स्कोर पाँच से ऊपर है, अगर वो अस्पताल में या कैजुअलिटी में पहुंच जाता है तो उसी वक्त मोनोक्लोनल को अगर हाँ बोल दिया तो बेस्ट है। मोनो हम लोग क्या करेंगे, हम लोग पहुंच जाएंगे कैजुअलिटी रूम गोपी चाचा को लेके, और गोपी चाचा तो हाई रिस्क है, उनको मोनोक्लोनल से बहुत फ़ायदा होगा। डॉक्टर बोलेगा मोनोक्लोनल दे दो, हम बोले नहीं नहीं पूछते हैं, हौसा मामी को पूछते हैं, फ़ोन लगाएंगे, 48 घंटा इसको व्हाट्सएप पूरा वाट लगा देंगे, 48 घंटा कुछ नहीं करेंगे। 48 घंटा होने के बाद बोलेंगे नहीं नहीं अभी दो दो मोनोक्लोनल। वो पेशेंट का तब तक ऑक्सीजन कम हो गया, फिर भी डॉक्टर के पीछे पड़ेंगे, सांसद को फ़ोन करेंगे, हज़ार लफड़े करेंगे और वो डॉक्टर को मजबूर करेंगे मोनोक्लोनल देने को। पैसा भी गया, पेशेंट को भी यूज़ नहीं हुआ, शायद वो सब पूरा वाट लगा देंगे। ऐसा नहीं करना है, बिल्कुल नहीं करना है। तो ये अब भी सोच के रखना है कि अगर हाई रिस्क पेशेंट को कोविड होता है तो उसको मोनोक्लोनल दे सकते हैं, पैसा का बंदोबस्त करके रखो, कहाँ जाने का है बंदोबस्त करके रखो, वहाँ जाके उन्होंने मोनोक्लोनल ऑफर किया तो ले लो।
80 टू 85 परसेंट चलेगा। एक घंटे में वो पेशेंट आराम से ठीक होके गरबा खेलते हुए घर आएगा। आगे अस्पताल नहीं, रेमडेसिविर नहीं, कुछ कुछ ज़रूरत ही नहीं है। ऐसे हम लोग दस हज़ार डोसेस डिस्ट्रीब्यूट करते हैं ऑल ओवर इंडिया और अच्छी तरह से यूज़ करते हैं। अगर शायद उनकी ज़रूरी ना पड़े, लेकिन अगर सात हज़ार भी ऐसे हम लोग अस्पतालाइजेशन बचाए तो जो वेव आने वाली है ही नहीं, उसको और नहीं आने वाली ऐसा कर देंगे। और इसमें गवर्नमेंट कुछ कर सकता है। देखो गवर्नमेंट क्या कर सकता है, अभी आपने खरीद लिया और खरीदने में बहुत लफड़े होते हैं। मैंने कोशिश की एक पेशेंट को खरीदने को, अब बहुत लफड़े करते हैं लोग। तो और नब्बे फीसद चलेगा शायद, लेकिन फिर भी दस में से एक आदमी में नहीं चलेगा, तो वो तो मायूस हो जाएंगे। हमारे पेशेंट को लगाया मोनोक्लोनल, कुछ नहीं हुआ, व्हाट्सएप पे डाल देंगे, ये वो कर देंगे। तो गवर्नमेंट अभी दस हज़ार डोज खरीद के सब सेंटर्स में भेज सकता है, गवर्नमेंट सेंटर्स में, जैसा अमेरिका ने किया था, अक्टूबर में किया था। और कोई भी डॉक्टर ऑनलाइन अप्लाई कर सकता है, अगर हाई रिस्क हो तो उसको विदाउट कॉस्ट मिल जाएगा। ये जो बाकी का सब पैसा डाल रहे हैं ना, टीवी एड ले रहे हैं, तीसरी लहर की तैयारी, ये क्या कुछ जब्बे को जब्बा कुछ भी कर रहे हैं ना, वो सब छोड़ के वो पैसा डाल के उन्होंने ये मोनोक्लोनल का इंतज़ाम किया ना, और ऐसे दस हज़ार डोज पूरे इंडिया भेज दिए ना, तो बहुत अच्छा हो जाएगा। रणनीति रण के पहले बनाई जाती है, इसलिए ये अभी करके तैयार रखना है। इसलिए मैं पांडुपुत्र अर्जुन से भी बड़ा क्रोधित था। अरे जिन लोगों ने आपकी माँ को वारणावत में जलाने की कोशिश की, तुम्हारे बीबी की साड़ी को हाथ डाला, उन लोगों के साथ आप अभी रणनीति क्या बना रहे हो, गीता क्या सुन रहे हो? पांडुपुत्र अर्जुन, धनुष उठाओ, बाण उठाओ, छोड़ो, अभी चालू करो झगड़ा, रण चालू करो। रणनीति रण के टाइम नहीं बनती है। तो अगर ये मोनोक्लोनल ऐसे इस्तेमाल करते हैं तो उसका बहुत फायदा होगा और तीसरी लहर तो नहीं आने वाली है, लेकिन अगर ये करके रखे तो आपको आज आपके हाई रिस्क लोगों की लिस्ट बनानी है, मोनो मोनोक्लोनल कहाँ मिलते ढूंढना है, पैसे का इंतजाम करके रखना है। और ये ऐसा अगर आपने सब ये तैयारी कर ली तो एक दूसरे को व्हाट्सएप फॉरवर्ड, ये व्हाट्सएप फॉरवर्ड कर सकते हैं, उसके शायद मेरा doctor Godse Ravi one channel भी फॉरवर्ड कर सकते हो। इसमें मुझे कोई दिलचस्पी नहीं है, मैं किसी भी न्यूज़ चैनल पे जाके बात करूंगा, कोई कंपटीशन नहीं है। ये चैनल सिर्फ इसलिए बनाया है कि अनफिल्टर्ड एक्सेस रहे, मैं आप लोगों के साथ सीधा बात कर सकूं। शायराना अंदाज में अभी मैंने सोचा नहीं है क्या शायरी बता दूंगा, क्या सिचुएशन है, आंख बंद करूंगा, जो शायरी मन में आएंगी वो बोल दूंगा।
इतनी तो ज़िंदगी में न किसी की खलल पड़े, हंसने से हो सुकून या रोने से कल पड़े। जिस तरह हंस रहा हूँ मैं पी पी के अश्क गम, यूँ दूसरा हंसे तो कलेजा निकल पड़े। मुद्दत के बाद उसने की जो लुत्फ की निगाह, दिल खुश तो हो गया मगर आँसू निकल पड़े। एक तुम कि तुमको फ़िक्र और फरेब माज है, एक हम के चल पड़े तो बहरहाल चल पड़े। गमे तशना लबी सभी को है साकी मगर जाम है उसी की नाम पे जिसके उबल पड़े। Dr. Ravi Godse, पेंसिल्वेनिया से, मोनोक्लोनल।